नमस्कार दोस्तों जै पातादी स्वागते आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारी यूट्यूब चानल में दोस्तों भगवान विष्णूजी और धन की देवी मातालक्ष्मी की कृपा से 19 मई रविवार को मोहिनी एकादशी के दिन बना देव्य दुरलब महाशुब सयोंग सरवार्त सिद्धी अमरित सिद्धी योग महालक्ष्मी योग बारा राश्यों में से छे राश्या होंगी क करोड़पती माला माल जी हां दोस्तों अब भगवान विष्णूजी और मातालक्ष्मी की कृपा से 12 राश्यों में से 6 राश्यों के किस्मत चमकने वाली है और ये राश्यों एकादशी के दिन धन से माला माल होने वाले हैं ये 6 राश्या करोड़पती बनने वाली है इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोख सकते अब करोड़पती बनने से माला माल बनने से जी हां दोस्तों आपको बता दे हिंदू शास्त्रों के अनुसार हर वरत का अपना महत्व और लाब होता है ऐसा माना जाता है कि वरत रखने से भगवान का देव्या मिलता है और भक्तों पर सुक और समर्दी की वर्षा होती है सभी वरतों में एकादशी वरत का बहुत ही मैतवपूर्ण स्थान है हर वर्ष 24 एकादशिया होती है माई के महीने में पढ़ने वाली दूसरी एकादशी को मोहीनी एकादशी कहते है मोहीनी एकादशी वैशाक म कि शुकल पक्ष की एकादशी तिथी को मनाई जाती है इस बार 19 मई को मोहिने एकादशी पढ़ रही है इस दिन भगवान विश्णू की पूजा की जाती है और उन्हें समर्पित व्रत रखा जाता है इस व्रत को करने से सभी पापों से मुक्ती मिलती है और सभी मनोकामनाई पूरी होती है दोस्तों आपको बता दे हिंदू धरम में एकादशी व्रत को बहुत खास माना जाता है दार्मिक मानिताओं के अनुसार एकादशी व्रत के दिन भगवान विश्णू की पूजा करने से जीवन की सभी तरह की परिशानिया दूर हो जाती है हिंदू धरम में मोहिने एकादशी सभी एकादश्यों में से काफी खास मानी जाती है हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाक मास के शुकल पक्ष की एकादशी को मोहिनी एकादशी कहा जाता है इस बार मोहिने एकादशी 19 मई को है माना जाते हैं कि इस दिन वरत रखने और भगवान विश्णू की पूजा करने से जीवन के हर दुख दर्द दूर हो जाते हैं और सुक्सम्रधी की प्राप्ती होती है इसके साथ ही अपने अच्छे करम के कारण मोक्ष की प्राप्ती होती है आए जानते हैं मोहिने एकादशी की तिथी महुरत, महत्व और पारन का समय एकादशी तिथी आरंब होगी 18 मई को सुबह 11 बज कर 23 मिनिट से और एकादशी तिथी समाप्त होगी 19 मई को दोपहर 1 बज कर 50 मिनिट पर इस एकादशी के महत्व को स्वयम शी कृष्णन ने महराज युदिश्टर को बताया था इस इन पूरी श्रद्धा के साथ मोहिने एकादशी व्रत का पालन करने से पुन्य की प्राप्ति होने के साथ अच्छे करम मिलते हैं इसके साथी दान देने से कही यग्य करने के बराबर पुन्य मिलता है इसके साथी मोहिने एकादशी का व्रत रखने से एक हजार गाएं दान करने के बराबर फल की प्राप्ति होती है इस एकादशी के और अधिक मैत्व को जाने के लिए सूर्य पुरान को पढ़ सकते हैं दोस्तों आपको हम बता दे कि इस दिन यानि एकादशी के दिन सरवार्त सिद्धी योग, रवी पुष्य योग, अमरित सिद्धी योग, महालक्ष्मी योग का निर्मान हुआ है जिसमें से बारा राशियों में से कुछ राशी वालों को धनलाव प्राक्ति के योग बन रहे हैं, ये राशी वाले धन से माला माल होने वाले हैं और अब करोड़पती बनने से इने कोई नहीं रोक सकता इन राशी वालों को स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते हैं भगवान विश्णु और माता की लक्ष्मी की कृपा इन पर हो गई है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वे भागिशाली राशियां कौन-कौन सी है दोस्तों आजकल की दुन्या में मनिश्य के लिए पैसा बहुती जरूरी चीज हो गई है बिना पैसे के मनिश्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है यदि किसी भी कार्य की शुरुवात की जाती है तो उसमें धन की आवश्यक्ता जरूर पढ़ती है बिना धन के कोई भी कार्य संपन हो ही नहीं पाता हर व्यक्ती चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो वो अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाता है जिसके लिए वो दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है जिसे वो बहुत सरा धन अरजित कर सके परन्तु इतनी मेनत करने के बावजूद भी मनिश्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वे सोच भी पड़ जाता है इतनी मेनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि मनिश्य को मेनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनिश्य को जीवन में सफलता नहीं मिल पाती और यदि किस्मत साथ दे तो मनिश्य अपनी कम मैनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती है हिंदु धरम में ग्रह नक्षत्रों और राश्यों को बहुत जादा महत्व दिया जाता है यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति की जीवन पर भी देखने को मिलता है कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ साथ व्यक्ति को इसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राश्यों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरी विष्णु और मा लक्ष्मी के आशिरवात से चमकने वाली है और इन राशी वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुवात होने वाली है जिहां दोस्तों इन खुश नसीब और भागिशाली राश्यों में से बात करें तो पहली राशी की तो पहली राशी है मकर राशी मकर राशी वालों को बता दे कि मा लक्ष्मी और भगवान विश्णु जी आपके उपर बहुत महरबान हो रहे हैं और इनके आशिरवात से आपके जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं भगवान विश्णु और मा लक्ष्मी की कृपाजिष्टी आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से ही आपको जो भी कार्य आप सफलता प्राप्त करनी चाहते हैं वे कार्य आपके लिए सफल होंगे सालों साल से आपके रुके हुए कार्य अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो पैसा भी आपको वापस मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है आप अपनी सभी कर्जों से मुक्ती पाने में काम्याब भी रहेंगे आपके द्वारा की गई कोशिशें सफल होंगी समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी प्यापार में अचानक धनलाब होगा और सुख शान्ती का बातावरन आपके घर में बना हुआ रहेगा साथी साथ मक्कर राशी वालों आपके ऊपर भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा सदेव बनी रहेगी हालांकि इस राशी के लोग अपने उग्र सभाव पर थोड़ा सयम रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों इस लिस्ट में अगली राशी की बात करें तो अगली राशी है मेश राशी जी हाँ दोस्तों मेश राशी वालों को बता दे कि इस समय शुब मासयोंग से मालक्ष्मी और भगवान विश्णू की करिपा से आपको अब लाबदायक समय देखने को मिल सकता है आपके लिए इस समय में अब लाबदायक सितियां बनी हुई है आपके लिए धनलाब के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं आपको अपने भविश्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी है वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है उन पर अमल करें सफलता आपके हाथ लगेगी साथी साथ अब आपको कही बड़े फायदे देखने को मिलेंगे व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे जो व्यक्ति नौकली पेशा वाले हैं उनको पद में उनती मिलेगी और उच अधिकारों का पुरा सयोग प्र अनसम्मान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी साथी साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा माता पिता का आशिर्वाद आपको बड़ी उन्चायों पर लेकर जाएगा इन राशी वालों को मा लक्ष्मी और भगवान विश् दोस्तों इस लिस्ट में जो अगली राशी है वो खुशनसीब और भागिशाली राशी है कन्या राशी कन्या राशी वालों को बता दे भगवान विश्टू और मालक्ष्मी के आशिर्वाद से अब इस समय कुश्यों की सौगात लेकर आया है जी हां दोस्तों और ये आप लाबदायक समय सिद्ध होगा जी हां दोस्तों परिवार में सुख शान्ती आएगी आपके रुके हुई समस्तिकार्य अब समय पर पूरे हो जाएंगे जीवन साती से प्रेम बढ़ेगा संदान पक्ष से कोई बड़ी खुशकबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन रहेग भगवान विश्णू और मालक्षमी की अपार कृपाज रिष्टी आपके ऊपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में खुश्यों का वातावरन रहेगा परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है जिसकी वज़े से आपके घर परिवार में सुख्रशान्ती का वातावरन रहेगा साथी साथ जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफ़ा देखने को मिलेगा नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से सम्मेंधत को ही बहुत बड़ी खुशकबरी प्राप्त हो सकती है भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशी वालों बहुत ही लावदायक रहने वाला है अब बात करते हैं अगली बागिशाली राशी की तो वो है मीन राशी दोस्तों मीन राशी वालों को बता दे भगवान विश्णू और मालक्ष्मी अत्यन्त महरवान हैं अत्यतिक कृपा आपके उपर बन रही है मीन राशी वालों भगवान श्री हरी विश्णू और मालक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कारे शुरू करेंगे या नया कोई बिजनस शुरू करेंगे आपको उसमें अविश्य ही बड़ी सपलता प्राप्त होगी आपके साथ आप समाजिक रूप से अपनी अलग पैचान बनाने में काम्याब होंगे साथी साथ चात्रों के लिए शिक्षा के शेतर में प्रदती के योग बन रहे हैं परिवार का पुरा सयोग मिलेगा दामपत्य जीवन सुख में रहेगा जी हाँ दोस्तों कहना गलत नहीं होगा मीन राशी वालों अब आपको वे सवी खुश्यां प्राप्त होंगी जिसके आप हकदार हैं भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको अब अनेक प्रकार के लाब, धनलाब और बड़ी-बड़ी सपलताएं प्राप्त होने वाली है दोस्तों अब बात करते हैं अगली खुश्नसीब और भागिशाली राशी की तो हो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वाले लोगों को बता दे कि भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपके लिए बहुत ही शुब महासयूंग का निर्मान हो रहा है इन राशी के लोगों के कार्य और विचारों में एकागरता और शान्ती रहेगी आप लगादार सफलता की नए-णए किर्थीवान सापित करते हुए अपने अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे आप अपने मैनज से जो भी कार्य में लगे हुए हैं वे कार्य सफल होंगे दोस्तों आपको बता दे आपको धनलाव प्राक्ति के भी योग बन रहे हैं व्यवसाय में भारी धनलाव आपको प्राप्त होगा आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं जिससे अपने घर परिवार में खुशियां बनी रहेगी भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की कृपा से कुम्ब राशी वालों समय आपके लिए बेहत अनुकूल है इस समय का भरपूर लाव उठाएं दोस्तों भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक सिती मजबूत बनी रहेगी और घर परिवार में खुश्यां आएंगी बात करें अगली खुश्णसीब और भागिशाली राशी की तो हो है तुला राशी जी हां दोस्तों तुला राशी वाले लोगों को बता दे आपके उपर भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की अपार कृपात विश्टी बन रही है जिसकी वज़े से आपको अत्यंत भारी धनलाव प्राप्ती होने की संभावना है साथी साथ इस राशी के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धी होगी जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद्ध में तरक्की मिलेगी और साथी साथ वेतन वृदी के भी योग हैं जो लोग विदेश में नौकरी करना चाते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाते हैं तो आपको इस समय सफलता अविश्य ही प्राप्त होगी जी हां दोस्तों इस राशी के लोगों की आय में व्रिदी होगी जो लोग संतान प्राप्ती के इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ती का भी सुख अविश्य ही प्राप्त होने वाला है साथी साथ आपका प्रेम जीवन, दामपत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुश में और आनंद पूर्वक रहने वाला है दोस्तों बता दे भगवान, विश्णों और मालक्ष्मी के आशीरवात से तुला राशी वालों समय पूर्णता आपके पक्ष में हैं जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वे कार्य आपका अविश्य ही सफल होगा इस समय का आप भरपूर लाव उठाएं और समय को अपने हाथ से आप ना जाने दें दोस्तों बात करते हैं अगली खुश नसीब और भागेशाली राशी की तो वो है विशव राशी प्रिशव राशी वालों को बता दे भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की विशेश कृपा आपके उपर बनी हुई है आपके लिए बहुत अच्छा समय लेकर आने वाली है आपके मानसमान और प्रतिष्टा में व्रिदी होगी जिसकी वज़े से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी जियां दोस्तों आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वो भी अवसर आपको प्राप्त होगा जिसकी वज़े से ही आपकी जो भी कारे करेंगे वे सफल होते चले जाएंगे आयके साधनों में व्रिदी होगी साथी साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी आपकी अविश्य सफल होगी प्रिशब राशी वाले लोगों को धनलाब के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं यूं कहें कि धनलाब प्राप्ती भी आपके लिए धनलाब प्राप्ती के अनेक योग बन रहे हैं स्वयम मालक्ष्मी और भगवान विश्णुजी के आशीरवात से इस समय आपके लिए अनुकूल है आप लोगों को बता दे आपके परिवार में कुष्णमा माहोल रहेगा साथी साथ कारोबार में व्रिदी होगी सामाजिक शेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है जिससे आपकी आर्थिक सिती मजबूत होगी दोस्तों बात करते हैं अगली कुष्णसीब और भागेशाली राशी की तो हो है व्रिश्चक राशी व्रिश्चक राशी वाले लोगों को बता दे भगवान विश्णू और मालक्ष्मी की क्रिपा से आपको कोई शुब संदेश मिलने के योग बन रहे हैं आपके द्वारा की गई मैनत का आपको अविश्य ही फायदा प्राप्त होगा आर्थिक सिती पहले से बहतर होगी आपके रुके हुए कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा साथी साथ इस राशी के व्यक्तियों को परिवार और जीवन साथी का पुरा सयोग भी प्राप्त होने वाला है आपकी मदुरवानी की वज़े से आपकी सवी अटके हुए कार्य सफलता पूर्वक पूरे होंगे भगवान विश्नु और मालक्ष्मी की अपार कृपा आपके उपर बन रही है जिसकी वज़े से आपकी धन सम्मेंजित सभी परिस्तित्या दूर होंगी जो भी आपके रुके कार्य है वे अब सफलता पूर्वक पूरे होंगे विश्चक राशी वालो मालक्ष्मी और भगवान विश्नु जी के आशिर्वात से अब आप जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको अविश्य ही सफलता प्राप्त होगी समय आपके लिए अनुकूल है, समय का भरपूर लाब उठाएं दोस्तों ये थी वो खुशनसीब और भागेशारी राशिया जिसको भगवान विश्नु और मालश्मी के आशिरवाद से अब वो बहुत बड़ी खुशकब्रियां प्राप्त होने वाली है यूँ कहें कि ये राशिवाले माला माल होने वाले हैं इनको अनेक प्रकार के लाब, दनलाब और बड़ी बड़ी सफलताएं भगवान विश्नु और मालश्मी के आशिरवाद से अविश्य ही प्राप्त होने वाली हैं जिसे इन राशिवालों का जीवन बदल जाएगा जी हाँ दोस्तों भगवान विश्नु और मालश्मी का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सची दिल से कमेंट बॉक्स में जै मालश्मी, जै श्री विश्नु अविश्य लिखें और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें धन्यवाद